ज्यादातर खिलाड़ीयों का सपना होता है कि वो अपने पसंदीदा खेल का प्रदर्शन करते हुए Olympic में देश के लिए मेडल लेकर आएं। यही सपना आज Chhattisgarh के जशपुर जिले के ये कुछ विशेष पिछड़ी जनजाति पहाड़ी कोरवा के बच्चे देख रहे हैं। आपको बता दें कि यह जनजाति राष्ट्रपति की दत्तक पुत्र भी मानी जाती है। जशपुर जिले के बच्चे Olympic की चिड़िया की आंख पर निशाना लगाने के लिए खेल के मैदान में पसीना बहा रहे हैं। ये बच्चे हर रोज सुबह शाम अपने परिवार से दूर जशपुर में आर्चरी केंद्र में रहकर अपने लक्ष्य को दिमाग में रखकर निशाना लगा रहे हैं, ताकि एक दिन Olympic में वह जाकर भारत का नाम रोशन कर सकें।
बच्चे हैं, ट्राइबल बच्चे हैं, वो रहते हैं और वहाँ पे एक कोच है, वो उनको लगातार इस संबंध में शिक्षा देते हैं। मैं बताना चाहूँगा कि वो बच्चे जो है विभिन्न टूर्नामेंट में भी जाते हैं और अभी हैदराबाद में एक नेशनल टूर्नामेंट हुआ था जिसमें उनके द्वारा जो है गोल्ड मेडल भी लिया गया है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि जो हमारा सबसे अच्छा आर्चरी का सेंटर है, वहाँ से जो Olympic के कोच हैं हरेंद्र जी, जो कि दीपिका कुमार के भी कोच रहे हैं, वो भी हमारे यहाँ एक बार आए थे और उन्होंने भी बहुत ही सराहना की थी जो बच्चों की जो स्किल है उसके बारे में, और कुछ उन्होंने टिप्स भी दी थी। इससे हमारे यहाँ जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पे कुछ जो ग्रुप्स हैं, उन कुछ कुछ कम्युनिटीज़ के अंदर जो है तीर धनुष जो है वो उनके पारंपरिक तौर से जो है इसको वो लोग चलाते हैं। तो जैसे इस कौशल को देखा गया तो माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा थी कि ज़िले के अंदर एक आर्चरी का केंद्र बनाया जाएगा, तो इसी क्रम में इसकी शुरुआत है और आने वाले समय में मुझे पूरी आशा है कि जो केंद्र है बहुत ही बड़े केंद्र के रूप में उभरेगा और हमारे ज़िले से भी आने वाले समय में लोग जो है विश्व स्तर पे भारत का नाम रोशन करेंगे।
दरअसल Chhattisgarh मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा लगातार खेलों को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसी कड़ी में चलाई जा रही योजना के तहत जशपुर जिले में आर्चरी केंद्र बनाया गया है।
और यहाँ पर प्रमुख रूप से तीन विधाओं को महत्वता दिया गया है। पहला, यहाँ के विशेष पिछड़ी जनजाति जो कि कोरवा ट्राइब से बिलोंग करते हैं, उनका मूल तीरंदाजी विधा होता है। इसको बढ़ावा देने के लिए पहला विधा तो तीरंदाजी केंद्र का स्थापना यहाँ किया गया, जो एक बहुत ही अच्छा अवसर रहा है। और दूसरा विधा है तैराकी। तैराकी में भी कुल दस बच्चे चयनित होकर जिले के विशेष पिछड़ी जनजाति के भी हैं बच्चे, जो यहाँ स्विमिंग पूल में तैराकी का प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं। अब इसके पश्चात में एक और विधा को इसमें जोड़ा गया जिस जिसका है ताइक्वांडो। इसमें भी दस बच्चे जिले के विशेष पिछड़ी जनजाति के सभी बच्चे चयनित होकर यहाँ रहते हैं। और हमारे तीनों विधाओं के अलग से कोच की व्यवस्था की गई है जिला प्रशासन के द्वारा, जो प्रशिक्षित हैं और उनके द्वारा नियमित रूप से इन बच्चों को एक बेहतर प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
इस आर्चरी केंद्र की खास बात यह है कि Chhattisgarh के विशेष पिछड़ी जनजाति पहाड़ी कोरवा के बच्चे इस केंद्र में प्रशिक्षण ले रहे हैं।